आमेरिका ने कहा है कि वो अगले साल यरुसलम में अपना दूतावास शुरू करेगा यरुशलम विवाद के बीच अमेरिका के उपराशपती माइक पेंच कल इसरेल की यात्रा पर पॉंचे उन्होंने इस्राइल के प्रधान मंत्री बेंजमेन नेतन्याहू के साथ बात चीत की माइक पैंस ने कहा कि येरुशलम में अगले साल अमेरिकी दुदावाज शिरू होगा 6 दिसंबर को अमेरिका ने येरुशलम को इस्राइल की राजधाने के तौर पर मानता दी थी उसके बाद किसी भी वड़े अमेरिकी नेता का ये पहला इस्राइली दौरा है